jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। 31 मार्च तक पैन को करे आधार से लिंक, नहीं तो लगेगा जुर्माना। अपने पैन को आधार से जोड़ने के लिए बहुत कम समय बचा है। यह महत्वपूर्ण है कि यदि आप इस समय सीमा में पैन आधार लिंक नहीं करते हैं तो क्या होगा। आपको बता दें, 31 मार्च तक आपके पैन को आधार नंबर से लिंक करना होगा। हालांकि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी ने आधार और पैन को जोड़ने की समय सीमा को बार बार टाला है, लेकिन विभाग ने स्पष्ट कर दिया है कि अब की बार पैन आधार लिंक करना अनिवार्य है। सीबीडीटी ने एक अधिसूचना में कहा है कि केंद्र सरकार ने कोविड महामारी के चलते हितधारकों के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को जारी रखते हुए आयकर अधिनियम के तहत अनुपालन के लिए समय सीमा बढ़ाने का फैसला किया है। पैन को आधार से जोड़ने के लिए आयकर विभाग को आधार नंबर के बारे में सूचित करने की समय सीमा 30 सितंबर 2021 से बढ़ाकर 31 मार्च 2022 कर दी गई है। Jharkhand में मौसम का मिजाज गर्म। Jharkhand की राजधानी Ranchi सहित आसपास के जिले में बढ़ते तापमान के बीच तेज धूप से पिछले दिन लोगों को कुछ राहत मिली, लेकिन उमस भरी गर्मी से लोग परेशान रहे। शुक्रवार को सुबह से ही बादल छाए रहने के कारण 24 घंटे में करीब 2 डिग्री सेल्सियस तापमान में गिरावट दर्ज की गई, लेकिन आज सुबह से ही फिर से गर्मी की वापसी दिख रही है। बता दें, सुबह से ही तेज धूप निकलने के आसार लग रहे हैं। Jharkhand में लागू होगी Purani pension योजना। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार बहुत ही जल्द राज्य में Purani pension योजना लागू करने जा रही है। जल्द ही मनरेगा कर्मी और अनुबंध कर्मियों को भी बड़ी राहत मिलेगी। मुख्यमंत्री ने विधायकों की मांग पर विधायक फंड की राशि चार से बढ़ाकर पाँच करोड़ करने की भी घोषणा की है। बजट सत्र के समापन के दिन सदन में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि हम राज्य के लोगों को आग में नहीं झोंकना चाहते। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान का हम सम्मान करते हैं। यहाँ पर जो भी कानून व नियम बनेंगे वह झारखंडियों को ध्यान में रखकर बनेंगे। इस राज्य में उन्नीस सौ बत्तीस में, उन्नीस सौ चौंसठ में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, 2009 में और 2011 में जमीन का सर्वे हुआ और गजट का भी प्रकाशन हुआ। छात्रवृत्ति तीन गुना बढ़ाएगी सरकार। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार छात्रवृत्ति की राशि को तीन गुना बढ़ाएगी। उन्होंने कहा कि जब वह 2013-14 में मुख्यमंत्री थे तब भी उन्होंने छात्रवृत्ति बढ़ाने का काम किया था, लेकिन विपक्ष जैसे सत्ता में आई इसे रोक दिया। हमारी सरकार एक बार फिर से इसे बढ़ाएगी, वह भी कम से कम तीन गुना। सीएम ने चेतावनी दी है कि कोल परियोजना राज्य के बकाये का भुगतान करे, नहीं तो कोयला बाहर नहीं जाने देंगे।
देश के टॉप 332 स्कूलों की सूची में Jharkhand के 24 विद्यालय शामिल। एजुकेशन वर्ल्ड इंडिया ने सी फोर्स के सहयोग से वर्ष 2021-22 के लिए देश भर के 332 निजी स्कूलों की रैंकिंग जारी की है। इस रैंकिंग में एक भी सरकारी स्कूल शामिल नहीं है। इसका कारण सरकारी स्कूलों में मूलभूत सुविधाओं और शिक्षकों की कमी बताई जाती है। बता दें, विभिन्न श्रेणी के आधार पर जारी की गई इस रैंकिंग में को एजुकेशन की श्रेणी में Jharkhand के 24 स्कूलों को जगह दी गई है। इसमें Ranchi के छह स्कूल शामिल हैं। आजसू नेता राजकिशोर कुशवाहा को मारी गोली। Jharkhand की राजधानी Ranchi के बुड्डू निवासी आजसू नेता राजकिशोर कुशवाहा को शनिवार की सुबह अपराधियों ने गोली मार दी है। जब वे मॉर्निंग वॉक पर निकले थे, उसी दौरान अपराधियों ने उन पर हमला किया। बता दें, राजकिशोर जय हो सेवा संस्थान के संस्थापक और Ranchi जिला आजसू पार्टी के वरीय उपाध्यक्ष हैं। उनके हाथ में गोली लगी है। घटना की सूचना मिलते ही बुड्डू डीएसपी अजय कुमार दल बदल के साथ घटनास्थल पहुँचे और मामले की छानबीन में जुट गए। घटनास्थल से बुड्डू पुलिस ने 7.65 एमएम का खोखा भी बरामद कर लिया है। पेट्रोल डीजल के मूल्य फिर से बढ़े। पेट्रोल और डीजल के दामों में उबाल जारी है। विगत पाँच दिनों में इनकी कीमतें रॉकेट की तेजी से ऊपर की ओर भाग रही है। पेट्रोल उत्पादों में लगातार मूल्य वृद्धि से आम आदमी हतप्रभ है, क्योंकि इसका असर अब महँगाई पर भी पड़ने लगा है। बता दें, सरकारी तेल कंपनियों ने शनिवार 26 मार्च को भी पेट्रोल डीजल की कीमतों में प्रति लीटर इक्यासी और तिरासी पैसे की वृद्धि कर दी है। इस प्रकार 22 मार्च से लेकर अब तक पेट्रोल में तीन रुपया पच्चीस पैसा और डीजल में तीन रुपया पैंतीस पैसा प्रति लीटर की बढ़ोतरी हो चुकी है। Ranchi वाराणसी इंटरसिटी का फिर से होगा परिचालन। अर्चना जोशी ने पत्रकारों को बताया कि Ranchi वाराणसी इंटरसिटी का परिचालन फिर से होगा। इस संबंध में Ranchi रेल मंडल द्वारा प्रस्ताव जोनल कार्यालय को दिया गया है। वहीं रेलवे में सेफ्टी के मानकों पर पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिया गया है। इसके बाद Ranchi रेलवे स्टेशन पहुँचने के बाद विभिन्न पैसेंजर एसोसिएशन के संग भेंट की। अंत में उन्होंने पार्सल मैनेजमेंट सिस्टम और हटिया यार्ड पर वॉशिंग पिट का उद्घाटन किया। पार्सल मैनेजमेंट सिस्टम की व्यवस्था से पार्सल की डिलीवरी होने तक जानकारी अपडेट रहेगी। Cm Hemant की मोदी सरकार को सख्त चेतावनी, कोयला पर लगा देंगे ताला। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने केंद्र की मोदी सरकार को निशाने पर लिया है। उन्होंने कहा कि कोल इंडिया पर Jharkhand का एक पॉइंट तीन छह लाख करोड़ रुपए बकाया है। यह राज्य का अधिकार है और वो इसे लेकर रहेंगे। Cm Hemant ने यह भी चेतावनी दी है कि अगर यह राशि नहीं मिली तो राज्य में कोयला खनिज पर बैरिकेडिंग और ताला लगा दिया जाएगा। उन्होंने सवाल उठाया कि केंद्र को हो मुंडारी कुड़ुख को आठवीं अनुसूची में शामिल करने का प्रस्ताव भेजा था, सरना धर्म कोड का प्रस्ताव भेजा था, उनका क्या हुआ?
Jharkhand में स्थानीय नीति झारखंडियों की भावना के अनुरूप ही बनेगी, Cm Hemant सोरेन। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने भाजपा को निशाने पर लेते हुए कहा है कि राज्य की स्थानीय नीति झारखंडियों की भावना के अनुरूप ही बनेगी। राज्य सरकार विभिन्न सर्वे का अध्ययन कर राज्य के अंदर समन्वय व व्यापक सहमति बनाते हुए ही स्थानीय नीति लागू करेगी। वैधानिक पहलुओं को भी देखा जाएगा। वे शुक्रवार को विधानसभा के बजट सत्र के समापन के मौके पर बोल रहे थे। इस क्रम में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि इनका काम सिर्फ आग लगाना है और इसमें इन्होंने मास्टर डिग्री हासिल कर रखी है। उनकी सरकार इस पर व्यापक सहमति बनाते हुए आगे बढ़ेगी। योगी के शपथ लेते ही खूंटी में मना जश्न। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में शुक्रवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के शपथ ग्रहण करते ही खूंटी शहर में पटाखे फूटने लगे। शहर उल्लास में डूब गया। इस दौरान स्थानीय नेताजी चौक पर मोदी योगी के नारे लगाए गए। भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं ने प्रचंड बहुमत पाकर दोबारा मुख्यमंत्री की शपथ लेने वाले योगी आदित्यनाथ को बधाई दी, खुशियों का इजहार किया। एचईसी को बचाने के लिए Jharkhand सरकार करेगी कोशिश। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि एचईसी गौरवशाली संस्था है, देश को खड़ा करने में इसका योगदान है, लेकिन भारत सरकार का रवैया ठीक नहीं है। सभी सरकारी कंपनियों को प्राइवेट सेक्टर को बेचा जा रहा है, कई बिकने वाली है। सुना है कि Ranchi का बिरसा मुंडा एयरपोर्ट भी पीपीपी मोड में जाने वाला है। केंद्र से उम्मीद कम है, लेकिन प्रयास किया जा सकता है। होटल अशोक को लेने के लिए राज्य सरकार ने केंद्र को पैसा भी दे दिया है। बिहार के साथ विवाद था। केंद्र के मंत्री ने कहा कि खुद आकर चाबी दूंगा, आज तक चाबी नहीं मिला। होटल में जंगल उग गया है, इसके बावजूद राज्य निराश है। एचईसी को बचाने के लिए नए सिरे से प्रयास करेंगे। चतरा में मिनी गन फैक्ट्री ध्वस्त, गिरफ्तार टीपीसी के सब जोनल कमांडर रवि उर्फ संतोष भूया की निशानदेही पर अनगढ़ा जंगल में टीपीसी के कैंप को ध्वस्त किया गया। पुलिस ने वहां से कार्बाइन, गोली, भारी मात्रा में आईडी बनाने का सामान, बैरल, बंदूक बनाने का सामान व अन्य औजार को जब्त किया है। संतोष की गिरफ्तारी चतरा पुलिस के लिए यह बड़ी सफलता मानी जा रही है। एसपी ने बताया कि जब्त सामान में पचपन bundle detonating wire, 600 piece gelatin stick, 33 piece steel का छोटा केन शामिल हैं। सैफ अंडर 18 महिला फुटबॉल में भारत हार कर भी बना चैंपियनशिप। भारतीय टीम ने जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में आयोजित सैफ अंडर 18 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है। हालांकि शुक्रवार को खेले गए फाइनल लीग मुकाबले में भारतीय टीम को बांग्लादेश ने जीरो एक से हराया। भारतीय टीम बेहतर गोल औसत के आधार पर चैंपियनशिप जीतने में कामयाब रही।
बता दें, भारत का गोल डिफरेंस प्लस ग्यारह रहा। भारतीय टीम ने चार मैच में कुल नौ अंक अर्जित किए। वहीं गत चैंपियन बांग्लादेश का भी चार मैच में कुल अंक नौ रहा। इस चैंपियनशिप को जीतने के लिए बांग्लादेश को दो जीरो से जीत की जरूरत थी, लेकिन बांग्लादेश की टीम एक गोल ही कर सकी। अल्पसंख्यक शिक्षकों की नियुक्ति जल्द। राज्य के गैर सरकारी सहायता प्राप्त प्राथमिक स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति होगी। जमशेदपुर जिले के प्राथमिक अल्पसंख्यक स्कूल संतावन है, जिसमें 600 शिक्षकों के पद रिक्त हैं, लेकिन 222 शिक्षकों से पठन पाठन का काम चल रहा है। शिक्षकों के तीन सौ अठहत्तर पद रिक्त हैं। हालांकि ऐसे स्कूलों में कम बच्चे हैं, इसलिए सभी खाली पदों पर बहाली नहीं होगी। जिला शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के अनुसार 60 पदों पर बहाली की संभावना है। फिलहाल शिक्षक छात्र की सूची विभाग ने मांगी है। स्कूल प्रबंधन समिति द्वारा सौंपी सूची के आधार पर शिक्षकों की बहाली होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.